क्या जेडीयू के अंदर सियासी बवाल है? क्या जेडीयू के मंत्री आपस में ही टकरा रहे हैं? क्या नीतीश कुमार के लिए मुश्किल हो रही है कि वो किससे दोस्ती रखें और किस पर एक्शन लें या किस पर कार्रवाई करें? नमस्कार, प्रणाम, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Indra Mohan. सियासी बवाल की चर्चा इसलिए क्योंकि इससे पहले मैंने आपको अंदर की बात में बताया था कि जब अशोक चौधरी का कद बढ़ रहा है तो मुश्किल ललन सिंह के लिए भी हो रही है, लेकिन अशोक चौधरी के कद बढ़ने से सिर्फ मुश्किल ललन सिंह को नहीं हो रही है, बल्कि मुश्किल एक और मंत्री है जो बनाए गए हैं संतोष सुमन की जगह। जब हम पार्टी के संतोष सुमन बाहर हुए थे, जब हम पार्टी बाहर हुई थी महागठबंधन से, उसके बाद रत्नेश सदा को मंत्री बनाया गया। रत्नेश सदा नीतीश कुमार के पसंद के नेता थे। रत्नेश सदा को जब मंत्री बनाया गया तो नीतीश कुमार का जिक्र कर फपक फपक कर कैमरे के सामने रोए थे। Bihar Tak पर आपको वह वीडियो मिल जाएगा। लेकिन बात आज उस बात की जो उनके फोन से निकली, कैद हो गई और फिर वायरल हुई, और वायरल ऐसी कि अब दो नेताओं के बीच तनातनी की बात है। Dalit Vs mahadalit भी इसे कहा जा रहा है कि आखिर ऐसी नौबत आई क्यों। सबसे पहले आपको मैं पूरा वाक्य बताता हूं। 26 नवंबर को पटना के वेटनरी ग्राउंड में भीम संसद का आयोजन किया गया था, जिसमें दलित और महादलित लोगों की जुटान की गई थी। इस पूरे कार्यक्रम की अगुवाई अशोक चौधरी कर रहे थे। इस कार्यक्रम में मंच पर रत्नेश सदा भी मौजूद थे। रत्नेश सदा जब अपनी बात कह रहे थे, उसी दौरान वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ पलटकर कुछ मांग कर रहे थे, लेकिन तभी अशोक चौधरी ने उन्हें रोक दिया और कहा कि समय का अभाव है, जल्दी से भाषण खत्म कर लीजिए, और वो बैठ गए। फिर उसके बाद नेताओं के भाषण होने लगे। अब जो ऑडियो वायरल हो रहा है रत्नेश सदा का, इस वायरल ऑडियो में रत्नेश सदा का समर्थक एक मुंगेर से श्रवण कुमार सदा नाम का व्यक्ति, जो उन्हें फोन करता है और कहता है कि उसे यह बात पसंद नहीं आई, तो क्या करें। रत्नेश सदा कहते हैं, जो मंत्री हैं बिहार सरकार में, जेडीयू के विधायक भी हैं, वो कहते हैं कि अशोक चौधरी का पुतला जला दो, उसके खिलाफ लिखो, और ये ऑडियो वायरल हो गया। Bihar Tak इस वायरल ऑडियो में बातचीत करने वाले श्रवण कुमार सदा तक भी पहुंचा, उससे बातचीत की और जाना कि क्या यह वीडियो सही है या गलत है। उन्होंने इस वीडियो की पुष्टि की और श्रवण कुमार सदा ने कहा है कि उनकी बातचीत सही है और ये बात रत्नेश सदा ने कही थी। लेकिन अब बात इससे आगे बढ़ गई है कि क्या जेडीयू के अंदर सब कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि इसके पहले चर्चा इस बात की भी हो रही थी कि जब अशोक चौधरी का कद नीतीश कुमार बढ़ा रहे हैं, क्योंकि जेडीयू के अगर आप इतिहास को देखें तो पार्टी का जो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहा है उसके समकक्ष नीतीश कुमार ने हमेशा एक नेता को खड़ा किया, जिस पर उन्होंने ज्यादा भरोसा जताया, जिसकी बार-बार तारीफ की, जिसकी बात उन्होंने हर जगह की, जिसकी वजह से राष्ट्रीय अध्यक्ष और उस नेता के बीच तनातनी होती है, फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष का एग्जिट हो, हो, होना होता है और फिर उस शख्स को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाता है। रत्नेश सदा महादलित समाज से आते हैं, अशोक चौधरी दलित समाज से आते हैं। जेडीयू के अंदर से चूंकि इस गठबंधन से हम पार्टी निकली, चिराग पासवान बाहर हैं और ये सब एनडीए के साथ हैं, तो जेडीयू को जरूरत एक ऐसे नेता की थी जो दलित और महादलितों की अगुवाई कर सके, जिसका चेहरा बड़ा हो सके, और उसके लिए उन्होंने अशोक चौधरी को आगे बढ़ाया। अशोक चौधरी ने भीम संसद का आयोजन किया, पटना में अच्छे खासे समर्थक भी जुटे, लेकिन जिस तरीके से पोस्टर से ललन सिंह पहले गायब हो गए, क्योंकि ललन सिंह और अशोक चौधरी के बीच पहले भी एक दो बार एक तरीके से कहें कि बातचीत बहुत अच्छी नहीं रही। हालांकि अशोक चौधरी ने बार-बार ये कहा कि वो गार्जियन हैं, बड़े भाई जैसे, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जो कहेंगे वही होगा। लेकिन खबरें ये निकलकर बार-बार आती रही कि अनबन थी अशोक चौधरी और ललन सिंह के बीच में। हालांकि उस दिन मंच पर ललन सिंह भी 26 नवंबर को मौजूद थे, भीम संसद, उन्होंने भी संबोधन संबोधित किया था, लेकिन पोस्टरों से गायब थे, पोस्टरों पर अशोक चौधरी छाए हुए थे। खैर, रत्नेश सदा को जब मंत्री बनाया गया तब यह कहा गया कि जो मांझी की भरपाई हुई है, जो जीतन राम मांझी के एग्जिट होने की वजह से जो वैक्यूम बना है, उसकी पूर्ति रत्नेश सदा करेंगे। रत्नेश सदा दलित और महादलित के नेता हो सकते हैं। रत्नेश सदा का चेहरा नीतीश कुमार बड़ा करना चाहते हैं, लेकिन रत्नेश सदा उस तरफ शायद आगे बढ़ते हुए दिख नहीं रहे। हालांकि जिस विभाग का उन्हें मंत्री बनाया गया उसमें जिम्मेदारी तो बड़ी थी। अब जब रत्नेश सदा जब भीम संसद का कार्यक्रम का आयोजन हुआ तो उसकी अगुवाई अशोक चौधरी से कराई गई। अशोक चौधरी घूम घूम कर लगातार लोगों को जोड़ रहे थे, मिल रहे थे, बातचीत कर रहे थे और ये पूरा जो भीम संसद हुआ वो पटना में उन्होंने सफलतापूर्वक करवा लिया। इसे आप सफल आयोजन कह सकते हैं जेडीयू के, जिसमें अशोक चौधरी का कद बढ़ता हुआ जरूर दिखा। इसके पहले भी कई ऐसी तस्वीरें आई थी जिसमें नीतीश कुमार ने अशोक चौधरी पर काफी भरोसा जताया था, लेकिन बात अब इससे आगे निकल चुकी है, क्योंकि रत्नेश सदा को कहीं ना कहीं अशोक चौधरी के बढ़ते कद से दिक्कत जरूर हुई। तभी उन्होंने फोन पर यह कह दिया कि अशोक चौधरी का पुतला जलाओ, क्योंकि रत्नेश सदा को यह लग रहा था कि अगर यह भीम संसद या महादलित और दलित के नेता के तौर पर जेडीयू किसी को उभारती तो वो शायद रत्नेश सदा होते, ना कि अशोक चौधरी होते। लेकिन अब अशोक चौधरी इसकी अगुवाई कर रहे हैं तो रत्नेश सदा को मुश्किल हो रही। जेडीयू में परेशानी अशोक चौधरी के बढ़ते कद से सिर्फ अभी तक ऐसा लग रहा था कि ललन सिंह को हो सकती है, लेकिन यह परेशानी अब ऐसा लगता है कि रत्नेश सदा को ज्यादा है। रत्नेश सदा उस दिशा में आगे बढ़ रहे थे जिस दिशा में शायद नीतीश कुमार उन्हें आगे बढ़ाते, लेकिन अब अशोक चौधरी का कद काफी बड़ा हो गया और भीम संसद के बाद जिस तरीके से नीतीश कुमार भरोसा जताते हैं, हर जगह अशोक चौधरी उनके साथ होते। बल्कि भीम संसद के कार्यक्रम में रत्नेश सदा पर एक बार की गुस्सा भी हो गए थे नीतीश कुमार, जब उन्होंने कहा कि आप तुम्हें कुछ पता नहीं है, तुमको तो मंत्री मैंने बनाया। ऐसी ही बात उन्होंने जीतन राम मांझी के साथ भी विधानसभा में की थी। खैर, बात जेडीयू में उठे बवाल की। अब जब रत्नेश सदा का के इस वायरल ऑडियो की पुष्टि हो गई है कि यह ऑडियो सही है, इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई और जिस आदमी ने बातचीत की उसने भी यह बता दिया है कि क्या बातचीत हुई, किस तरीके से बातचीत हुई। अब सवाल उठता है कि क्या रत्नेश सदा पर नीतीश कुमार कोई एक्शन लेंगे, क्योंकि एक रत्नेश सदा जो बार बार कहते हैं कि नीतीश कुमार उसके लिए, उनके लिए भगवान हैं, वो इतने दिनों तक विधायक रहे लेकिन कभी किसी ने मंत्री बनाने की नहीं सोची और नीतीश कुमार ने उन्हें झटके में संतोष सुमन के एग्जिट होने पर मंत्री बनाया, तो उस वक्त वो रोते हुए कह रहे थे, बल्कि जब ओथ दिलाई गई थी रत्नेश सदा को तो उन्होंने नीतीश कुमार के पैर तक छू लिए थे। वहीं दूसरी ओर अशोक चौधरी हैं जो नीतीश कुमार के अब खासे प्रिय हैं, नीतीश कुमार अक्सर उनकी तारीफ करते रहते हैं। तो मुश्किल अब ये होगी कि क्या रत्नेश सदा पर कोई कार्रवाई की जाएगी, क्या नीतीश कुमार कोई सख्त एक्शन लेंगे, क्योंकि पार्टी के में एक ही पार्टी के कोटे से अगर दो मंत्री एक दूसरे के लिए इस तरीके से बात कर रहे हैं और अपने समर्थकों को इस तरीके से कह रहे हैं। अब आप इसे ऐसे देखिए कि जिस शख्स ने फोन किया था वह मुंगेर से ही आता है, मुंगेर से वो पटना आया था वह शख्स श्रवण कुमार सदा, इस भीम संसद में वो शामिल हुआ था और उसके बाद जब उसने बातचीत की है तो उससे यह सवाल उठने लगा है कि आखिर अगर जिस समाज की अगुवाई करने की बात अशोक चौधरी को दी गई तो उस समाज की अगुवाई के लिए रत्नेश सदा को नीतीश कुमार ने क्यों नहीं चुना। शायद यह भी एक बड़ा सवाल है जिस जिसके वजह से रत्नेश सदा को ये बातें बुरी लगी और उसके बाद उन्होंने अपने समर्थक को अशोक चौधरी का पुतला जलाने, उनके खिलाफ लिखने की बात तक कह दी। लेकिन क्या यह बात आई गई हो गई और इसकी चर्चा सिर्फ जेडीयू के या यूं कहे कि पार्टी के फोरम पर ही होगी या इसे लेकर कोई सख्त एक्शन लिया जाएगा, यह देखना होगा। लेकिन जिस तरीके से अशोक चौधरी का कद बढ़ रहा है उससे तो ऐसा लगता है कि रत्नेश सदा पर कोई कार्रवाई जेडीयू कर सकती है। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और हर दिन ऐसे Explainer के लिए आप Bihar Tak को जरूर देखें।